Hello guys, so AgroEntech channel में एक बार फिर से स्वागत है। सो आप देख रहे होंगे तो मैं आज कहाँ खड़ा हूँ। यहाँ पे सिर्फ आपको धान के पेड़ ही दिख रहे होंगे और धान के पेड़ के साथ यहाँ धान के पेड़ों के बीच में बिट्टू है। और जैसे कि मेरा यहाँ पे आने का सबसे बड़ा पर्पस ये है कि बेसिकली हमारे इंडिया में एग्रीकल्चर को लाइक अनएजुकेटेड का बिजनेस माना जाता है, बट ऐसा है नहीं। एग्रीकल्चर को भी प्रॉफिटेबल बनाया जा सकता है और बहुत ऐसे लोग हैं जिन्होंने एग्रीकल्चर को प्रॉफिट प्रॉफिटेबल बनाया है और अच्छा खासा वेबसाइट कर भी रहे हैं एग्रीकल्चर से। बेसिकली सबसे बड़ा जो रीज़न है यहाँ पे, वो रीज़न ये है कि लोगों को एग्रीकल्चर के बारे में प्रॉपर एक्नॉलेजमेंट या अवेयरनेस है नहीं। तो सरकार को सबसे पहले क्या करना चाहिए, एक प्रॉपर नॉलेज हमारे फार्मर को प्रोवाइड कराना चाहिए ताकि वो अवेयर हो पाए कि हमें कैसे एग्रीकल्चर करना है और प्रोडक्शन और प्रोडक्टिविटी हमको कैसे ज़्यादा लेना है। दूसरा चीज़ है कि हमारे लोगों को ये भी पता नहीं है कि हम इसको कैसे export कर सकते हैं या खुद से कैसे प्रोसेस करके हम लोग खुद का प्रोडक्ट कैसे मार्केटिंग कर सकते हैं। सबसे बड़ा जो चीज़ है इंडिया में वो ये है कि जो हमारे लोग हैं वो बेसिकली दूसरे पे डिपेंडेबल है। दूसरे पे डिपेंडेबल कहने का मतलब है कि वो जो बेसिकली है वो लाइक ब्रोकर, बीच के जो ब्रोकर होते हैं, जो दलाल होते हैं, उन पे बेसिकली वो ज़्यादा डिपेंडेबल होते हैं, जिसके कारण उनको अच्छा खासा मार्जिन नहीं मिल पाता है। और आपको मैं अगर बताऊं तो हमारे इंडिया से ऑलमोस्ट हमारा इंडिया जो है, इंडिया से अच्छा खासा rice export होता है और इंडिया लीडिंग एक्सपोर्टर है rice में। और आप अगर आप बात करें बासमती rice का, तो बासमती rice कम से कम इंडिया से 29,000 करोड़ export होता है, 29,000 करोड़ का export होता है। और अगर आप दूसरी तरफ बात करें नन बासमती rice का, तो नन बासमती rice 45,000 करोड़ इंडिया से, 45,000 करोड़ का इंडिया से export होता है। और जो export डेस्टिनेशन है वो बेसिकली सऊदी अरेबिया हो गया, यूएई है, सिंगापुर है, यूएसए है, इवन चाइना, नेपाल, बांग्लादेश, इन सब कंट्री में यहाँ से export होता है। सो, हमें बेसिकली कहीं ना कहीं हमें ये देखना पड़ेगा कि हम कैसे इसका मार्केटिंग कर पाए। लाइक खुद से कुछ अगर हम प्रोसेसिंग में आ सकते हैं तो हमें प्रोसेसिंग में जाना चाहिए, खुद से rice खुद का ब्रांडिंग करना चाहिए, पैकेजिंग करना चाहिए। सरकार आज एफपीओ भी बना रही है, फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन भी बना रही है, उनका भी हम लोग हेल्प ले सकते हैं। और हमें कहीं ना कहीं export का अवेयरनेस भी लेना है कि हम export यहाँ से कैसे कर सकते हैं। सो आप अपने लाइक जो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस है उसको आप एग्जॉर्बिटेंट प्रॉफिट पे, एक अच्छा प्रॉफिट पे आप मार्केट में सेल आउट कर सकते हो। आई होप कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा।